वैदे ही बहुत खुश थी क्योंकि आज उसकी बहन का रिष्टा होने जा रहा था। अपने बहन पुर्णीमा को तयार करते हुए बली क्या बात है आज तुमारी सगाई है उसके बावजुद तुम इस तरह उदास हो। पुर्णीमा ने एक गहरी सांस ली और कहा मा बाबा ने लड़का ढूंडा है तो जरूर अच्छा ही होगा मगर क्या देदी देखो कितने अच्छे खासे हैं एंसम है हमारी जिजाजी इनके आगे तो धर्मेंद्र और जितेंद्र भी फेल है। कहते हुए वैदेही ने अपने होने वाले जिजाजी की तस्वीर अपनी बहन पुर्णीमा के आगे कर दी। दोनों में से कोई एक मैच्चुर हो और रिष्टा आसानी से चलता रहे। इनकी तो मूच भी नहीं है। मुझे तो मूच वाले लड़के एंसम लगते हैं। ये तो तेरी पसंद है मूच मुंडा लड़का और उम्रका कम अंतर। ऐसा कर तू शादी कर ले। कहते हुए पुर्णीमा मुस्कुराने लगे। मगर कहते हैं ना कभी-कभी मजाक में कई हुई बात भी सच हो जाती है। ऐसा ही वैदेही और पुर्णीमा के साथ हुबा। पुर्णीमा की शादी के बाद पुर्णीमा अपनी गिरहस्ती में खुश थी। उसने कुछ हद तक विराज को बदल दिया था। मगर काल चक्र ने कुछ और ही सोच रखा था। पहली डिलेवरी के दोरान पुर्णीमा को जो हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत हुई बकम उम्र में ब्रेन हैमरेज का कारण बरी। और पुर्णीमा अपने दो माह के बेटे को छोड़ कर इस दुनिया से चली गई। वैदेही तो मानों अपनी बहन के जाने के गम में इसकदर उदास थी कि उसे खुद का ही होश नहीं था। मगर जब खुद को थोड़ा संभाला तो अपने भांजे का ख्याल आया। तुरंत जाकर उसे अपनी गोद में लिया और जीब भर कर उसे दुलार किया। कुछ समय तक वहीं अपने भांजे के लिए मा भी थी और मासी भी। उसका अपने भांजे से लगाव देख कर पुर्निमा के सांस ने वैदेही के मातापिता से वैदेही का हाथ पुर्निमा के पती विराज के लिए मांग लिया। एक बेटी को खो देने का गम अभी पूरा ही नहीं हुआ था कि दूसरे बेटी को किसी दूजाहो से व्याह देना उन्हें कता ही, स्विकार नहीं था मगर पुर्णिमा के सांस ने कहा यहां बाद विराज की और हमारे परिवार की नहीं है बलकि पुर्णिमा की अंतिम निशानी की है मैं नहीं चाहती कि उसकी परवरिश किसी गलत हाथों में हो इसलिए आपसे वैदेही का हाथ मांग रही हूँ आखिर मा के बाद मासी ही बच्चों का अच्छी तरह से ध्यान रख सकती है पुर्णिमा की सांस के तरकों के आगे वैदेही के मातापिता जुक गए और उन्होंने वैदेही की मर्जी जानना चाही उनकी किसी भी सवाल का वैदेही ने कोई जवाब नहीं दिया सिर्फ अपने भांजे जतीन को गोद में लेकर उसका चहरा निहारती रही वैदेही की खामोशी को ही उसकी रजामंदी समझ उसकी शादी विराज के साथ कर दी गई शादी के बाद पुर्णिमा की तस्वीर के आगे खड़े होकर वैदेही ने कहा दीदी जिन्दगी भी कैसे मजा करती है आपकी शादी मेरे पसंद के लड़के से हुई जो कम उमर का था और बिना मूच का था मगर मेरी शादी आपकी पसंद के लड़के से हो रही है हम दोनों में साथ साल का अंतर है और इनकी बड़ी-बड़ी मूचे है विराज के लिए तो जीने के लिए पुर्निमा की यादे ही काफी थी ऐसे में सारी जिंदगी उसने कभी भी वैदेही को कभी भी अपनी पत्नी होने का हक नहीं दिया मगर वैदेही जतीन की मा बनकर ही बहुत खुश थी उसका सारा दिन जतीन के देखरिक और उसके आसपास गुज़र जाता था दोनों के बीच काफी अच्छी बॉंडिंग हो गई थी उसे कभी अपने खुद के बच्चे का खयाल ही नहीं आया समय पंख लगा कर उड़ गया और आज नन्ना सा जतीन बड़ा होकर मल्टीनेशनल कंपनी में डाइरेक्टर बन चुका था जतीन जितना वैदेही के करीब था विराज से उतना ही दूर समय के साथ विराज को अपने गलतियों का एहसास होने लगा और एक रात वैदेही का हाथ अपने हाथों में लेकर बोला मुझे माफ कर दो वैदेही मैं कभी तुमको पत्नी होने का दर्जा नहीं दे पाया आज अंतिम समय में मुझे अपने गलतियों का एहसास हो रहा है हो सके तो मुझे माफ कर देना बैदेही ने उसके मुँँ पर हाथ रकर कहा कैसी बहकी-बहकी बाते कर रहे है आप भी ना कुछ भी कहते हो मगर शायद विराज के कहे शब्द सच थे और वह रात उसके जीवन की आखिरी रात थी विराज के कहे शब्द विराज के अंतिम संस्कार के बाद भी कर आने के बाद जतीन ने देखा वैदेही दर्वाजी पर ही टक टकी लगाए मानों किसी का इंतजार करेए जतीन उसे अपने कंधे का सहारा देकर घर में लेकर आया और बला मा इस तरह खामोश मत रहो एक बार अपनी मां को खो चुका हो और अब पिता को भी अब दोबारा अपनी मा को खोने की मुझ में हिम्मत नहीं है जतीन के शब्दों से वैदेही मानों नीन से जागी हो और खुच से बोली हाँ यही तो अस्तित्व है मेरा जतीन की मा चाहे पूरी दुनिया के लिए मिसिज विराज थी मगर अपने जतीन के लिए उसकी मा अब मा बनकर ही सा में बया करना बहुत कठीन है कहते है कि भगवान हर किसी के साथ नहीं रह सकती थे इसलिए उन्होंने मा जैसे अनमोल रत्न को बनाया मा उस भगवान का बनाया हुबा वो अनुखा किस्सा है जिसे आज तक कोई नहीं समठ पाया अजीब होती है मा लेकिन जिसके नसीब में हो और ऐसे ही और भी इंस्पिरेशनल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और फेस्बुक पर फॉलो करें हमारे पेज को धन्यवाल